2,700 वर्ष पहले यशायाह नबी के अनुसार मसीह अर्थात परमेश्वर जब इस पृथ्वी पर आएंगे तब वह लोगों के लिए क्या होंगे?
2700년 메시아 그래서 많은 사람들이 뭐가 된다?
उन्होंने कहा, वह ठोकर का पत्थर और ठेस की चट्टान होगा, वह परका हुआ पत्थर होगा।
시험하는
तब क्या वह हमारी आंखों के सामने इस पृथ्वी पर ऐसे प्रकट होंगे कि हम उन्हें एक झलक में आसानी से पहचान सकेंगे?
그럼 한눈에 딱 알아보기가 조금 아시겠습니까? 자,
आइए यशायाह अध्याय आठ आयत तेरह पर एक नजर डालें। सेनाओं के यहोवा ही को पवित्र जानना, उसी का डर मानना और उसी का भय रखना, और वह शरणस्थान होगा।
를 너희가 알고 그로 두려워하며 그가 너희 되시리라.
परंतु इज़राइल के दोनों घरानों के लिए वह क्या होगा?
뭐가 되시리라?
ठोकर का पत्थर और और वह ठेस की चट्टान, और यरूशलेम के निवासियों के लिए फंदा और जाल होगा।
돌이 되시고 걸리는 되실 예루살렘 함정과 올무가 많은 사람이
और बहुत से लोग ठोकर खाएंगे, वे गिरेंगे और चकनाचूर होंगे, वे फंदे में फंसेंगे और पकड़े जाएंगे।
거칠 것, 것이며 부러질 것이며 걸릴 것이며 할 것이니라 하고 했습니다. 하나님께서 이와 같은
परमेश्वर ने पहले से ही इस भविष्यवाणी को नबी यशायाह के द्वारा जानने दिया।
통해서
वह 2000 वर्ष पहले इस पृथ्वी पर आए और कहा, धन्य है वह जो मेरे कारण ठोकर न खाए।
그리고 2000년 전에 이 땅에 누구든지 나로 인하여 실족하지 그들 하나님은
लोग कल्पना करते हैं कि भले ही परमेश्वर न सोए तब भी उन्हें आराम की आवश्यकता नहीं होगी या वह थकते नहीं है।
하시지
वे ऐसा सोचते हैं कि भले ही वह कुछ भी न खाए या पिए, फिर भी उन्हें न तो प्यास लगती है और न ही भूख लगती है।
않고 진지를 하더라도
तब क्यों परमेश्वर इस पृथ्वी पर शरीर में आए?
그렇다면 뭐 때문에 오셨겠습니까? 우리 같은
परमेश्वर हमारे जैसे शरीर में होकर पृथ्वी पर आए। वह क्रूस पर चढ़ाए गए
이 땅에 십자가에 못 박혀 희생
और हमारे बदले अपना बहुमूल्य लहू बहाया।
말미암아서
क्या यह कारण नहीं कि महिमा का मार्ग जो हमें पापों की क्षमा और उद्धार पाने के लिए सक्षम बनाता है, हमारे लिए खोला गया था?
죄 또 영광 영광의 길을 있지 않습니까?
इसके अलावा वे हमारे जैसे पापियों के वस्त्र पहनकर पृथ्वी पर आए।
우리 이 땅에
उन्होंने एक उदाहरण दिखाया, जैसे वह हमें बता रहे हो, जिन्होंने स्वर्ग में पाप किया वे भी स्वर्ग के राज्य में आ सकते हैं जहां मैं रहता हूं, यदि वे मेरे उदाहरण का पालन करते हैं।
그렇게 되면 하는 사람
क्या यही कारण नहीं कि परमेश्वर ने स्वर्गदूतों को यह करो या वह करो करके आदेश नहीं दिया, बल्कि वह स्वयं प्रायश्चित का बलिदान बनने के लिए देह धारण करके इस पृथ्वी पर आए।
천사
इस तथ्य के बावजूद बहुत से लोग जो परमेश्वर पर विश्वास करने का दावा करते हैं, वे शरीर में आए परमेश्वर को अस्वीकार करते हैं, क्योंकि वे परमेश्वर के पृथ्वी पर आने के कारण और उद्देश्य को नहीं समझते।
그런데도 이해하지 못하라고 했던 입으신
परमेश्वर पर विश्वास करने का दावा करने वालों का दृष्टिकोण और धारणा गलत थी।
시선.